नमस्कार दोस्तों, आज का दिन मिथिलांचल के लोगों के लिए एक महापुरुष का कर्ज चुकाने का दिन है।
जरूरत थी रेल संरक्षण और ये जन्म लिया बरवा घाट जिसने आशाओं को रंग
उस महापुरुष को याद करने का दिन है जिन्होंने दो मिथिला जो बटे थे दो मिथिला, उसको एक करने का जो है वो श्रेय जाता है पूर्व प्रधानमंत्री हमारे श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी को। अटल बिहारी वाजपेयी की वजह से जो है वो मिथिला को एक तोहफा मिला और दो भागों में विभक्त मिथिला एक हुआ, मिथिला का महामिलन हुआ, मिथिला और कोसी एकजुट हुआ। और यह रेल महासेतु और सड़क महासेतु पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की देन है। और आज उनका, उनकी जन्म जयंती पर उन्हें याद करने का दिन है, उन्हें नमन करने का दिन है, उन्हें श्रद्धांजलि देने का दिन है और उन, उनके एहसानों को चुकाने का दिन है, याद करने का दिन है। जी हाँ दोस्तों, उनके योगदान को भुलाया नहीं जा सकता क्योंकि उन्हीं की वजह से कोसी रेल महासेतु और सड़क महासेतु का सपना साकार हुआ और मिथिला को इतना बड़ा तोहफा मिला कि मिथिला और कोसी एकजुट है। आज सड़क मार्ग से आप आसानी से इस पार से उस पार जा सकते हैं और यह सपना अभी पूरा नहीं हुआ दोस्तों, क्योंकि रेल महासेतु का सपना अभी बाकी है। अटल जो सपना, अटल जी ने जो सपना देखा था उसे पूरा करने का वक्त आ चुका है और जून 2020 वो टारगेट रखा गया है जब कोसी रेल महासेतु जो है वो उससे रेल परिचालन होगा और अटल जी का जो पूरा सपना होगा वो उसके बाद ही होगा। जी हाँ दोस्तों, अभी ट्रेन जो है वो झंझारपुर तक ही पहुंची है और उधर सिर्फ
भारतीय रेल यात्रियों के आवागमन में विकास की नई गति रही है, साथ ही माल ढुलाई को सुचारू रूप से चलाने के लिए उसमें आमूल चूल परिवर्तन कर रही है।
सुपौल तक पहुंची है, उसके आगे अभी बाकी है। तो रेल महासेतु और सड़क महासेतु ये दो अटल जी का सपना था जिसमें कि सड़क महासेतु तो पूरा हो गया लेकिन रेल महासेतु अभी बाकी है दोस्तों।
माल ढुलाई में भारतीय रेल महत्वपूर्ण।
तो कोसी रेल महासेतु तभी का जो है टारगेट जून 2020 रखा गया है और इसको जो है पूरा करने के लिए रेलवे जी जान से जुटा हुआ और इसको टारगेट पर ले रखा है। अभी जब झंझारपुर में उद्घाटन हुआ था ट्रेन का तो उस समय डीआरएम ने कहा था कि जून 2020 तक निर्मली तक सवारी गाड़ी को पहुंचाने का टारगेट रखा गया है, यानी कि 2 जून 2020 यानी ठीक छः महीने बाद जो है वो दिन तय किया, किया गया है जब निर्मली से होकर के ट्रेन गुजर के गुजरते हुए सुपौल और सहरसा तक जाएगी और इस तरह से जो रेल से संपर्क है वो पूरा हो। इतना ही नहीं, रेलवे जो है कोसी महासेतु से आगे सरायगढ़ की तरफ भी लगातार काम कर रहा है और इसको भी जो है वो पूरा करने की लगातार कोशिश की जा रही है। ये तस्वीर उन दिनों की है जब पिछले अगस्त से सितंबर महीने के बीच में जब ये तस्वीर सामने आई थी और सड़क महासेतु से आप देखिए किस तरह से कोसी महासेतु का अप्रोच और ये स्लीपर बिछाई गई, लाइन बिछाई गई है और कंप्लीट किया जा रहा है। ये तस्वीर उस वक्त की है। तो आगे भी जो है कोशिश ये है कि राघोपुर तक और फिर आगे छातापुर और फिर फारबिसगंज तक की लाइन पहुंचाई जाए। और इसका टारगेट क्या है? टारगेट ये है 31 मार्च तक सहरसा से छातापुर का ये टारगेट है जो रेलवे ने तय किया है। अब देखना होगा कि इस पर ये पूरा होता है या नहीं। और सहरसा से सरायगढ़ होकर दरभंगा से भी रेल नेटवर्क जो है जोड़ने का प्लान है मार्च तक, लेकिन मार्च तक मुमकिन नहीं है, ये जून तक ही संभव हो पाएगा। और इधर सरायगढ़ से आसनपुर को पहा तेरह किलोमीटर का जो रेलखंड है उस पर ट्रैक बिछाने का काम जो है वो पूरा कर दिया गया है, ये भी खबर आई। और इस तरीके से लगातार उस पार भी, इस पार ही नहीं उस पार भी लगातार कोशिश की जा रही है। और पांच चरणों में दोस्तों इस पूरे परियोजना को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें पहला चरण जो है वो पूरा हो चुका है, जो है वो सहरसा से गढ़बरुआरी, उसके बाद दूसरे चरण में गढ़बरुआरी से सुपौल, जो इसको भी लक्ष्य को पूरा कर लिया गया है। तीसरा है सरायगढ़ तक, जो जनवरी तक में पूरा करने की योजना है। और फिर चौथा है सरायगढ़ से छातापुर, और ये ये भी लक्ष्य जो है रखा गया है मार्च तक का। और उसके बाद जो आखिरी लक्ष्य है वो है छातापुर से फारबिसगंज, जो मार्च 2021 तक का लक्ष्य है। तो इस तरीके से ये पांच जो है कोसी पार जो है वो पांच चरणों में इस पूरे परियोजना को लागू करने का। और अटल जी ने सिर्फ ये रेल महासेतु नहीं दिया, बल्कि दीघा और मुंगेर महासेतु भी जो है अटल जी की ही then है। और उस समय तत्कालीन रेल मंत्री थे नीतीश कुमार, और उन दोनों के कई ब्रेन चाइल्ड इसको कहा जाता है। दोनों की मेहनत और दोनों की ही सूझबूझ के कारण जो है बिहार को इतना बड़ा तीन महासेतु का तोहफा मिला, दीघा, मुंगेर और कोसी। और ये सपना जो है वो अब दोनों पूरा हो चुका है, लेकिन कोसी रेल महासेतु का जो सपना है वो अधूरा है। और ये ये जब तक पूरा नहीं होता तब तक पूरी श्रद्धांजलि या पूरा जो पूरे जो है उनका योगदान या पूरी जो मेहनत है वो कामयाब नहीं होगी। इसलिए अटल अटल जी का जो अधूरा सपना है उसको पूरा करने के लिए यह मौजूदा सरकार लगातार जी जान से जुटी हुई है। और टारगेट भी फिक्स किया गया था, इसी साल फिक्स किया गया था मई तक, ले, लेकिन ये संभव नहीं हो पाया। जो भी हो, लेकिन Darbhanga Rocks जो है वो अटल जी के इस योगदान को याद करता है, उन्हें नमन करता है और पूरा मिथिलांचल उनका सदा ऋणी रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते रहिए Darbhanga Rocks. शुक्रिया, धन्यवाद।